प्रधानमंत्री narendra modi ने एनएसीआईएन के नए परिसर का किया उद्घाटन, बोले अतीत में हमारे यहाँ प्रोजेक्ट्स को अटकाने की रही प्रवृत्ति। राम मंदिर उद्घाटन से पहले दिल्ली में सीएम केजरीवाल ने किया सुंदरकांड का पाठ, आपके कई नेता हुए शामिल। सीएम ममता बनर्जी 22 जनवरी को बंगाल में सद्भावना रैली निकालेंगी। ममता मंदिरों के अलावा मस्जिद चर्च का भी करेंगी दौरा। पूर्व कप्तान विराट कोहली को मिला प्राण प्रतिष्ठा का न्योता, बेहद खुश नजर आए विराट अनुष्का। पूर्व सीडीएस बिपिन रावत के नाम पर कश्मीर में रखा गया स्टेडियम का नाम। उत्तरी कश्मीर में कई पदों पर तैनात रहे थे प्रथम सीडीएस। नमस्कार, आज की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबरों की। प्रधानमंत्री narendra modi ने पर्ल समुद्र में National Academy of Custom Indirect Tax and Narcotics के नए परिसर का उद्घाटन किया। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि मैं राष्ट्रीय सीमा शुल्क, अप्रत्यक्ष कर और नारकोटिक्स एकेडमी के इस शानदार नए परिसर के लिए सभी को बधाई देता हूं। जिस श्री सत्य साईं जिले में ये परिसर बना है वो विशेष है। पीएम narendra modi ने आगे कहा, एनएसीआईएन की भूमिका देश को एक आधुनिक इकोसिस्टम देने की है। इस ऐसा इकोसिस्टम जो देश में व्यापक, व्यापार को आसान बना सके, जो भारत को वैश्विक व्यापार का अहम पार्टनर बनाने के लिए मैत्रीपूर्ण माहौल बना सके, जो टैक्स, सीमा शुल्क, नशीले पदार्थ जैसे विषयों के माध्यम से देश में व्यापार करने में आसानी को बढ़ावा दे।
आप सभी को National Academy of Customs, Indirect Taxes and Narcotics के इस शानदार कैंपस की बहुत बहुत बधाई। जिस श्री सत्य साईं जिले में, जिस क्षेत्र में ये कैंपस बना है, वो अपने आप में विशेष है। ये क्षेत्र अध्यात्म, राष्ट्र निर्माण और सुशासन से जुड़ी हमारी विरासत का प्रतिनिधित्व करता है।
अयोध्या में होने वाले श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में अभी भी एक सप्ताह का वक्त है। इससे पहले आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल रोहित में सुंदरकांड पाठ के लिए पहुंचे। सीएम केजरीवाल रोहिणी के सेक्टर 11 के प्राचीन बालाजी मंदिर में सुंदरकांड पाठ में अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल के साथ शामिल हुए। आज आम आदमी पार्टी सभी विधानसभा में विधानसभाओं में सुंदरकांड पाठ कर रही है। इसके अलावा हनुमान चालीसा पाठ का भी आयोजन किया गया है। ये निर्णय लिया गया है कि राजधानी में हर महीने के पहले मंगलवार को पूरे शहर में सुंदरकांड और हनुमान चालीसा का पाठ किया जाएगा, जिसकी शुरुआत आज यानी 16 जनवरी से हो रही है। राम मंदिर के उद्घाटन की जोर शोर से चल रही तैयारियों के बीच पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि तृणमूल congress 22 जनवरी को सद्भाव रैली करेगी। ये सभी धर्मों को मानने वाले लोगों के लिए होगी। इसी दिन रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह है। साथ ही टीएमसी पूरे पश्चिम बंगाल में ब्लॉक स्तर पर सर्वधर्म रैली आयोजित करेंगी। इस रैली की थीम सभी धर्म बराबर है और यही थीम होगी। वहीं टीएमसी चीफ ममता बनर्जी 22 जनवरी के दिन ही कोलकाता में स्थित कालीघाट मंदिर भी जाएँगी, फिर वो मार्च निकालेंगी। ममता बनर्जी 22 जनवरी को पूरे कोलकाता में एक अंतरधार्मिक रैली का नेतृत्व करेंगी। उसी दिन अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि रैली रास्ते में मस्जिदों, मंदिरों, चर्च और गुरुद्वारों को कवर करेगी। भारत के साथ साथ दुनिया भर के लोगों को अब 22 जनवरी का इंतजार है। ऐतिहासिक बनने जा रही इस तारीख को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह आयोजित हो रहा है। अयोध्या में इस दिन भव्य समारोह का आयोजन किया जाएगा, जिसमें शामिल होने के लिए खेल जगत से लेकर बॉलीवुड तक, Business से लेकर राजनीति तक हर फील्ड की हस्तियों को निमंत्रण भेजा जा रहा है। खेल जगत से जुड़े कई खिलाड़ियों को अभी तक इसका निमंत्रण भेजा जा चुका है। भारत रत्न सचिन तेंदुलकर, विश्व कप विजेता कप्तान एम एस धोनी को पहले ही रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए आमंत्रित किया जा चुका है। अब इस लिस्ट में एक और खिलाड़ी का नाम जुड़ चुका है। अब प्राण प्रतिष्ठा के भव्य समारोह के लिए टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली को भी न्योता मिल गया है। विराट संग उनकी वाइफ बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा दोनों को इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए निमंत्रण दिया गया है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने उत्तरी कश्मीर के बारामूला में जनरल विपिन रावत स्टेडियम का उद्घाटन किया। इस दौरान उपराज्यपाल ने कहा कि देश ने बारामूला स्टेडियम का नाम जनता को समर्पित करते हुए बहादुर सैनिक सैन्य रणनीतिकार जनरल विपिन रावत को श्रद्धांजलि अर्पित की। जनरल विपिन रावत ने विभिन्न पदों पर उत्तरी कश्मीर में सेवाएं दी हैं। कश्मीर की शांति, प्रगति और समृद्धि में उन्होंने अतुलनीय योगदान दिया है। इसके साथ ही एलजी मनोज सिन्हा विकसित भारत संकल्प यात्रा में भी शामिल हुए और अड़तीस करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि सभी जिलों में तेजी से विकास हो रहा है और ग्रामीण जम्मू कश्मीर में कल्पना से परे बदलाव आया है।
हमारी संस्कृति में कहावत है कि सदियों में कभी कभी एक महानायक पैदा होता है, जिसे आम बोलचाल की भाषा में लोग अल्लाह का या ईश्वर का बंदा कहते हैं और मैं समझता हूं स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत इस राष्ट्र के एक ऐसे ही महानायक थे जिन्होंने युद्ध भी जीते और लोगों के दिल भी जीते। बारामूला से उनका नाता बचपन से रहा। उनके पिताजी भी यहीं तैनात थे। जरा पानी रखवा और खुद भी उन्होंने एक आर्मी ऑफिसर की तरह यहाँ काम किया। बारामूला से उनका लगाव विशेष।
आज की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.